हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बता हूंगा हम किस तरह से वीवी.net के अंदर external applications जो है जैसे कि calculator है आपका notepad हो गया wordpad word, Excel, powerpoint वगरा हम किस तरह से इनको run कर सकते हैं vb.net के अंदर सो शुरू करने से पहले मैं आप कोई टीज मेरी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और पहला इक अंदब आए है ताकि आने वाली वीडियो के बारे में आपको update मिलता रहे है तो जली शुरू करते हैं यह मेरा visual studio open है और एक form इसमें create किया हुआ है form 1 इसका तो मैं एक तो start position मैंने center screen किया है और साथ में इसका जो form border style मैं fix it single रखना चाहता हूँ और यहां पे थोड़ा अच्छा दिखने के लिए एक panel इसमें मैं place करूंगा और इस इस panel का जो dog property है उसको मैं dog कर देना चाहता हूँ और इसका जो back color है panel का वो मैं थोड़ा सा change करूंगा तो यह वाला साथ में इसमें एक label इसके उपर मैंने label place किया है तो label का जो text है वो मैं change करूंगा using vb.net to run external application साथ में इसका जो four color है वो change करेंगे to white और जो इसका font size है वो थोड़ा bold करेंगे ताकि यह थोड़ा सा अच्छा लिखे अब हम कुछ button इसमें add करेंगे button एक दो so draw करने के बाद इनका जो size है वो इसके size का कर देंगे सब को तो यह हमारा इसको थोड़ा बढ़ा देंगे एक तो हम जो calculator है calculator दूसरा हो गया आपका note pad तीसरा हो गया word pad चूता हो गया paint और word यह एक्सल और यह powerpoint और last जो है last में system information भी usually हम रखते हैं तो हम वो भी देखेंगे तो लास्ट वाला हम system information system information तो यह आ गया है यह form पे हमने जो buttons यह आपके add के हैं तो form का मैं थोड़ा background color भी चेंज करूंगा तो यह वाला दे दूंगा यहां पे अब इनका font size है इनका font size भी थोड़ा change के ता कि यह थोड़ा सा visible दिखेंगे मेबी ठीक है इसको थोड़ा सा बढ़ा देगे system information अब इनके जो नेम प्रपर्टी है वो चेंज करेंगे btn calculator इसका नाम जो है notepad है btn notepad इसका नाम है btn wordpad, btn paint, btn word, btn excel, btn powerpoint यह वाला जो है btn system info इसे double click करेंगे तो हम code window में आ जाएंगे तो यहां पर हमने system.diagnostics.process.start process का नाम वो है calc.exe calculator जो है उसका है so यह आ गया हमारा इसके बाद हम notepad को देखेंगे so notepad का इसी तरह से system.diagnostics.process.start यह वाला जो notepad .exe है इसके बाद wordpad का system.diagnostics.process.start so यह जो wordpad है so wordpad.exe इसके बाद है paint so system.diagnostics.process.start यह है इसके बाद है इसके बाद है हमारा word so इसके लिए लिखेंग system.diagnostics.process.start यह हमारा word so इसका है process का नाम है .adwin.exe जो application है आपके उसके लिए नाम so यहां पे है excel so system.diagnostics.process.process.start so excel.exe इसके बाद है powerpoint so system.diagnostics.process.start .adwin.exe यह है हमारा powerpoint so powerpnt.exe powerpoint के लिए finally system info so system.ops system.diagnostics.process.start .start.ms.info.exe so यह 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 8 जो हमने external applications ही जैसे calculator, note, pad word, pad, paint, excel word, powerpoint, system information इनको हम run करेंगे आहा, vv.artnit के अंदर, so run करके देखते हैं calculate पर क्लिक करेंगे, देखते हैं, calculator open हो रहा है, बिलकोल open हो रहा है, notepad, notepad open हो रहा है, wordpad, wordpad भी open हो रहा है, paint, oh, यहां के, oh, यहां के, oh, यहां पी, spelling error है, actually, mspaint था, मैंने msint लिखा है, sorry for that, so it is actually mspaint, mspaint.exe, so try करते हैं, फिए, paint, g, paint, open हो रहा है, word, यहां का Microsoft word है, excel, यह excel हो रहा है, पावरफाइंट, यहीं से आप open कर सकते है, system info, msinfo, I think, msinfo, maybe, check करते हैं, yes, यह msinfo32.exe है, so इसका यहां पर आप देख सकते हैं, यहीं से sound device कौन कौन सी है, आपके, इसमें क्या-क्या लगा है, mod, m, network, वगएर, system की information आप यहां से हादल कर सकते हैं, एक और चीज में दिखाना चाहता हूँ आपको जैसे मैंने paint यहां पर open किया, तो अगर आप चाहते हैं कि कुछ इस paint में, sorry, not paint, यह है not paint, यह है not pad, नोट पैड में आप यहां से कुछ, इसको कुछ text बेजें, ताकि जब भी आप इस पर click करें, तो वो text इसमें लिखा हुआ आना चाहिए, तो वो किस तरह से करते हैं, दिखा देता हूँ आपको, तो यहां पर note pad, यह है not pad, यह हमारा note pad, यहां पर हम लिखेंगे my.computer.keyboard.sendkeys और यहां पर आप double quotes में लिखेंगे, जो आप note pad में बेजना चाहते हैं, क्या text आप बेजना चाहते हैं, मैं लिखेंगे welcome to vb.net, तो यहां पर हम true or break and close, तो अगर हम इसको run करके देखें, तो आप देख सकते हैं कि वहां पर यह, यह text भी वहां पर नोट पैड में जब open हो जाएगा, तो साथ में text भी आ जाएगी, जैसे यह नोट पैड है, यहां पर आप देख सकते हैं welcome to vb.net, यह इसमें automatically आ जाएग, तो इसी तरह से आप बहुत सारी जितने भी external applications है, वह आप vb.net के अंदर open कर सकते हैं,